Hello friends, it's me ADI, THE ScIeNcE GuY. Friends welcome back. आज हम पढ़ने जा रहे हैं सिंपल से सब्जेक्ट की सिंपल सी चीज़, सिंपल सर्कुलर कर्व, जो कि लोगों को सिंपल नहीं लगती, पता नहीं क्यों। इसके क्वेश्चंस गेट और ईएसई में काफ़ी पूछे जाते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं हम लोग कर्व की, कि कर्व क्या होता है। हमारी कर्व की डेफिनेशन क्या कहती है? So it is provided between intersecting lines to gradually negotiate change in directions. Intersecting lines कौन से हैं? जो हम जहाँ से आ रहे थे वो स्ट्रेट लाइन, और जिस डायरेक्शन में हमको मुड़ना है वो स्ट्रेट लाइन, इसको हम बोलेंगे इंटरसेक्टिंग लाइंस। और इसमें जो ग्रेजुअली चेंज हमें डायरेक्शन में देता है, ग्रेजुअली मतलब स्लोली, मतलब शार्प हमें मुड़ना नहीं पड़ता, उसी को हम कर्व कहते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले हम जान लेते हैं तो कर्व्स कितने प्रकार के होते हैं, types of curves. And basically we are focusing on the horizontal curves. तो उनमें से सबसे पहले होता है हमारे पास सिंपल सर्कुलर कर्व, जो कि हम आज पढ़ेंगे। दूसरा है कंपाउंड कर्व, तीसरा है रिवर्स कर्व, चौथा है transition curve, and last but not the least broken back curve, जहाँ पे हम इन दो बेसिक कर्व्स के बारे में हम पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं सिंपल सर्कुलर कर्व से। बाकी के कर्व्स के बारे में मैं वीडियो के लास्ट में थोड़ा-थोड़ा बताऊंगा, because this video is not based on this. अगली वीडियो में मैं ट्रांजिशन कर्व के बारे में बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सिंपल सर्कुलर कर्व। तो सिंपल सर्कुलर कर्व में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है उसका डायग्राम। डायग्राम के आपको हर एक चीज़ पता होना चाहिए कि कौन सी चीज़ कहाँ पर है। डायग्राम आपने समझ लिया तो half of the question will be automatically solve. So you need to good in the visualization power. तो इस कर्व में क्या है, हम एक स्ट्रेट रोड पे जा रहे हैं, तो कंसिडर करते हैं ये हमारे पास एक आर वन रोड है और हमें मूव करना है आर टू रोड की तरफ, जो कि ये है। इन दोनों स्ट्रेट रोड को एक्सटेंड करेंगे तो एक हमें पॉइंट मिलेगा यहाँ पे। इस पॉइंट का नाम मैं दे देता हूँ आई, जो कि इंटरसेक्टिंग पॉइंट है, और ये कुछ एंगल बनाता है और इसको बोलते हैं एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन, जिसको हम डेल्टा से डिनोट करते हैं। डिफ्लेक्शन मतलब इससे कितना एंगल चेंज हुआ, इतना एंगल चेंज हुआ, विच इज़ डेल्टा। इतना एंगल हमको चाहिए इस वाली रोड पे मूव करने के लिए। सो, ये हमारे बीच में एक कर्व है विच इज़ अ सर्कुलर। अब सर्कुलर है तो इसमें एक रेडियस भी होगा, ये हमारा रेडियस आर है सर्कुलर कर्व का। तो बढ़ने से पहले नामकरण कर लेते हैं कि कौन सा पॉइंट क्या कहलाता है। तो ये जिस रोड में हम लोग पहले जा रहे थे इसको हम लोग बोलते हैं बैक टेंजेंट। अब ये बैक टेंजेंट है तो जिस रोड पे जाना है उसको हम क्या बोलेंगे, ऑब्वियसली फॉरवर्ड टेंजेंट। और ये टेंजेंट वर्ड यूज़ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये वाला जो पॉइंट है ये टेंजेंट है इस सर्कुलर कर्व के, तो टेंजेंट है तो ऑब्वियसली ये 90 डिग्री एंगल बना रहा होगा। देखो ये कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, okay, you just need to be focus. बस पॉइंट्स को समझो कौन से पॉइंट को क्या बोलते हैं, और ये चीज़ याद करने की भी जरूरत नहीं है। ऑब्वियसली पता चल रहा है ये टेंजेंट पॉइंट है, सो टेंजेंट के पीछे बैक टेंजेंट, ये भी एक टेंजेंट पॉइंट है दूसरा वाला आर टू की तरफ, इसका नाम होता है पॉइंट ऑफ टेंजेंसी, और इसके आगे वाली रोड को हम बोलेंगे forward tangent. Simple as that, isn't it? Okay, अब ये जो मैंने पॉइंट आपको बताया था बैक टेंजेंट के आगे जो हमारी टेंजेंट बना रहा है, इसको हम बोलते हैं पॉइंट ऑफ कर्वेचर। इसको नाम दे देते हैं हम लोग टी वन, और पॉइंट ऑफ टेंजेंसी को नाम दे देते हैं टी टू। अब जो ये टी वन से लेकर आई का जो डिस्टेंस है, इसको हम बोलते हैं Tangent Length, इसको हम बोल देते हैं टी। अब ये Tangent Length है तो ये वाला भी Tangent Length होगा from I to T two. अब ये दो लाइन आपस में इंटरसेक्ट भी हो रही हैं, अब इंटरसेक्ट हो रही हैं किसी एंगल पे भी हो रही होंगी, तो इसको हम बोलते हैं angle of intersection which is our theta. ये स्ट्रेट लाइन को हम लोग यहाँ पर कनेक्ट करते हैं, ये है आपका कॉर्ड। सर्कल के अंदर कोई भी दो पॉइंट को अगर आप कनेक्ट करते हो उसे कॉर्ड बोलते हैं, राइट। सो ये आपका कॉर्ड हो गया। ट्रांसपोर्टेशन में आपने पढ़ा होगा कि इस डिस्टेंस को हम लोग सेटबैक डिस्टेंस बोलते थे, इसको हम एम से डिनोट करते थे। इधर भी एम से डिनोट करते हैं, लेकिन इसको हम लोग बोलते हैं MID Ordinate। फॉर्मूला दोनों का सेम ही है निकालने का, लेकिन इधर इसको बोला जाता है MID Ordinate, M. So M stands for MID Ordinate। और आखिर में जो एपेक्स है, एपेक्स से लेकर, एपेक्स मतलब टॉप मोस्ट पॉइंट से लेकर आपका जो कर्व का तक का जो डिस्टेंस है, इसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल डिस्टेंस या फिर Apex Distance भी बोल सकते हैं। तो अगर आपने इतना सा ये डायग्राम अपने अगर समझ लिया कि कौन से पॉइंट को क्या बोलते हैं, तो half of the solution will be solved. अब बस आपको क्या निकालना है, इनमें ऑर्डिनेट निकालना है। जैसे कि आपको ये एक्सटर्नल डिस्टेंस, Apex Distance निकालना होता है, ये MID Ordinate निकालना होता है एम जिसमें मैंने अभी बताया, चेनेज लेंथ निकालनी होती है टी वन पॉइंट की और टी टू पॉइंट की, लेंथ ऑफ कॉर्ड निकालना होता है, लेंथ ऑफ कर्व निकालना होता है। तो जल्दी जल्दी हम लोग उसको लोगों को जान लेते हैं कि क्या है उसमें। और इसी में आई डोंट नो वाई आधे से ज़्यादा लोग इस पे बेस क्वेश्चन कर ही नहीं पाते। तो चलो जल्दी जल्दी पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमें लेंथ ऑफ कर्व निकालना है। लेंथ ऑफ कर्व मतलब टी वन से लेकर टी टू का जो लेंथ है, क्योंकि ये आर्क है तो आर्क का हमें लेंथ निकालना आता है। तो अगर हमें रेडियस पता है और ये एंगल पता है तो radius into angle will be equals to length of arc, वहाँ से हमारा निकल के आ जाएगा। तो हमें ये वाला एंगल निकालना है कि ये कितना है। तो सबसे पहले इस डायग्राम में हमने उसको देखते हैं और इस डायग्राम को निकाल लेते हैं। That is our parallelogram O T one I and T two. ये हमारा angle of deflection delta and this is angle of intersection. और हमें कौन सा एंगल चाहिए, ये वाला एंगल चाहिए। तो पैरेललोग्राम की एक प्रॉपर्टी होती है, क्या होती है कि अपोजिट एंगल का जो सम होता है वो 180 डिग्री होता है। तो अगर मैं इसको यहाँ पर एक्स डिग्री लिख देता हूँ तो x degree plus theta should be 180 degree, या मैं बोल सकता हूँ x degree is equals to 180 degree minus theta. True. अब जरा इस वाले पार्ट को देखो, यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, del plus theta Is equals to one eighty degree. तो यहाँ से आपकी थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन एटी माइनस डेल। तो इसको यहाँ पे हम पुट कर देते हैं थीटा में, तो एक्स क्या निकल के आएगा, one eighty minus one eighty plus del. So one eighty से वन एटी कैंसिल, तो एक्स आपके निकल के आ गया डेल के बराबर। तो इससे ये पता चलता है कि ये वाला एंगल जो है आपका वो डेल होगा, मीन्स ये एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन के बराबर होगा। सो it's a direct conclusion कि इंटरसेक्शन लाइंस को कनेक्ट करने के बाद जो एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन आता है सर्कुलर कर्व के एंगल के बराबर होता है। ओके, अब ये एंगल हमें पता चल चुका which is delta. So length of अगर मैं कर्व निकालना चाहूँगा तो it is L C equals to R into delta. और इसी को अगर मुझे रेडियंस में बदलना है तो पाई बाई वन एट्टी से मल्टीप्लाई कर दूंगा और हमारा लेंथ ऑफ कर्व निकल के आ जाएगा। सेकेंड बढ़ते हैं हम लोग टेंजेंट डिस्टेंस की तरफ। टेंजेंट डिस्टेंस मतलब Tangent Length टी हमें निकालना है। तो टी निकालने के लिए इसमें से मैं एक ट्रायंगल निकाल रहा हूँ। ये हमारे पास टी है, ये 90 डिग्री बना रहा है, ये हमारे पास आर है और ये ओ I T one है। हमें क्या निकालना है, टी निकालना है। ये एंगल हमें पता है, ये इस टोटल डेल का हाफ है, तो this is del by two. तो जरा इसमें देखते हैं टैन डेल बाई टू हम कितना दिख रहा है। That is perpendicular upon base which is T over R, है ना। मतलब इस ट्राइंगल को आप इस तरह से देखो, ये, ये आपका डेल बाई टू है, this is your T and this is your R. तो टेन डेल बाई टू आपका कितना हुआ, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो यहाँ से आपका टी निकल के आ गया which is R tan del by two. था ना सिंपल। अब जरा Chord Length निकालते हैं। Chord Length को मैं कैपिटल एल से लिख देता हूँ। सो Chord Length निकालने के लिए आपको कौन सा डायग्राम देखना है, O T one T two. So यहाँ पे हमें ये पता है एंगल दिस इज डेल और ये आपका Chord Length है। तो अगर हम ये देखें, हमें पता है ये आर है एंड इसका आधा डेल बाई टू, तो आर, सो ये वाला डिस्टेंस कितना हो जाएगा, R cos del by two, और ये वाला डिस्टेंस कितना हो जाएगा, R sine del by two. अगर ये R sine del by two है तो ये भी R sine del by two होगा। तो टोटल लेंथ कितना हो गया, two R sine del by two. इसी तरह हमारा Chord Length भी निकल गया। अब आते हैं एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट की तरफ विच इज़ MID Ordinate. अब ये जो है ये मैंने देखा है हर बार ई एस ए गेट में ये क्वेश्चन आ ही जाता है। ओके, अब MID Ordinate के लिए हमारे पास ये टी वन टी टू है, तो हमें निकालना है ये वाला पार्ट, ये हमारा MID Ordinate है। अगर मैं इस रेडियस में से, ये हमारे पास आर है यहाँ से यहाँ तक, ये वाला पार्ट हटा दूँ तो हमारा ये निकल के आ जाएगा। और ये वाला पार्ट मैंने अभी निकाल के आपको बताया था, this is R cos del by two. तो फाइनली MID Ordinate कितना निकल के आ जाएगा, R minus R cos del by two.
which is R one minus cos del by two. और हम one minus cos del by two को इधर वर्साइन डेल बाई टू भी बोलते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि एम सी क्यूज़ में वो कभी कभार वर्साइन दिया होता है, तो काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि उन्होंने पढ़ा था कि R one minus cos del by two होता है MID Ordinate, तो पर वहाँ दिया है R versine del by two. So ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है कि it is versine, one minus cos del by two को हम वर्साइन भी बोलते हैं। तो यहाँ से हमारा निकल के आता है MID Ordinate. अब हम बात करते हैं Apex Distance की, विच इज़ एक्सटर्नल डिस्टेंस, जो हमने बताया था। इस डायग्राम में आपको ये Apex Distance वाला दिख रहा है। तो अगेन हम वही ट्रायंगल लेते हैं जिसमें हम लोग Tangent Length निकाला था, ठीक है। यहाँ पे आपका ये पॉइंट ओ है, ये आई है, ये टी वन है। This is your del by two, this is your radius R and this is your tangent length T. और हमें निकालना क्या है, ये जो कर्व का पॉइंट है यहाँ से लेकर ई हमें ये निकालना है, और ये हमें बाकी का पता है ये क्या है, आर है। तो अगर मैं ओ आई में से आर माइनस करूँगा तो मेरा Apex Distance निकल के आ जाएगा। तो उसके लिए मुझे ओ आई निकालना पड़ेगा। तो ये ओ आई मेरा मेन पहले फोकस है। तो इस ट्राइंगल्स का यूज़ करके मैं ओ आई निकाल सकता हूँ, इजंट इट। सो मैं क्या लिखूँगा, O I cos del by two is equals to R. कहाँ से, इस ट्राइंगल को सीधा वापस करते हैं और देखते हैं। ये हमारा ओ आई है, ये आई है, ये हमारा डेल बाई टू है। तो ये length L cos del by two इस पार्ट को लिख सकते हैं और इसको L sine del by two, जिस पार्ट से भी आपको निकालना हो। तो मैं इस निकाल रहा हूँ इस वाले पार्ट से। तो O I cos del by two equals to R. तो ओ आई को मैं क्या लिखूंगा, R by cos del by two. So O I की वैल्यू हमारी यहाँ से निकल के आती है R sec del by two. अब ओ आई हमें पता चल चुका है, बस उसकी वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर दो। तो ई की वैल्यू कितनी निकल के आ जाएगी, O I minus R which is R sec del by two minus R, R common लिया तो sec del by two minus one. This is our E. था ना सिंपल, बस आपको ट्राइंगल्स निकालने हैं हर जगह से और सॉल्व करना है। जो चीज़ निकालनी है उसको देखो, हमें निकालना ई था तो हमें ओ आई पता होना चाहिए, ओ आई में से हमने आर को घटा दिया तो हमारा ई निकल के आ जाएगा। ओ आई निकाल लो, सिंपल एज that, इस ट्राइंगल से। अब आखिरी पॉइंट की बात करते हैं which is chainage of tangent points. Chainage मतलब हमें लेंथ निकालना है टेंजेंट पॉइंट्स का, बैक टेंजेंट और ये फॉरवर्ड टेंजेंट जहाँ से आपने किया है। तो आपने क्या है, जो स्ट्रेट लाइन थी आर वन वाली, इसको आपने आई तक मेजर किया होता है। ओके, चेनेज अगर मुझे टी वन पॉइंट का निकालना है तो क्या करना होगा, आई तक का चेनेज निकालूंगा और उसको माइनस कर दूंगा किससे, Tangent Length से। तो मेरा टी वन पॉइंट का आ जाएगा चेनेज। क्या कर रहा हूँ मैं कि इसमें से, इस टोटल में से ये वाला पार्ट को हटा रहा हूँ तो ये वाला पार्ट मेरा निकल के आ रहा है। इसी तरह अगर मैं टी टू पॉइंट का चेनेज निकालना चाहता हूँ तो टी टू पॉइंट का क्या होगा कि आपने टी वन का जो चेनेज निकाला और प्लस लेंथ ऑफ कर्व, तो chainage of T one plus length of curve, और लेंथ ऑफ कर्व हमने ऑलरेडी निकाला हुआ है which is R into delta, और अगर रेडियंस में बदलना है तो पाई बाई वन एटी। तो इसी के साथ फाइनल रिवीजन करते हैं। हमने लेंथ ऑफ कर्व निकाला था आर इंटू डेल्टा से, पाई बाई वन एटी से मल्टीप्लाई किया था रेडियंस में बदलने के लिए। Tangent length R tan delta by two जो कि हमने इस वाले ट्राइंगल से निकाला था, which is this is ninety, this is R, this is our T and this angle is del by two. Length of chord हमने O T one T two से निकाला था। This is point of curvature, note T one, T two is point of tangency. फिर हमने निकाला mid ordinate which is R sine del by two, और साइन को हम लोग one minus cos del by two भी बोलते हैं। देन हमने निकाला Apex Distance या external distance which is R sec del by two, same इस वाले ट्रायंगल को यूज़ करके। सिर्फ आपको इतनी बातें याद रखनी है पेपर को सॉल्व करने के लिए, और याद भी नहीं रखनी है। जब कभी क्वेश्चन आता है जैसे Tangent Length निकालने के लिए बोल दिया तो आपका सिंपल ये डायग्राम आपके दिमाग में आना चाहिए, आपके बिना कोई कैलकुलेशन मिस्टेक के आप इजीली निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये अब ईजी लगा होगा मेरे ख्याल से, right? It's not a big problem. इसमें एक डिग्री वाला कॉन्सेप्ट भी आता है कि डिग्री निकालना होता है ऑफ कर्व, तो थर्टी मीटर्स आपके लिए और ट्वेंटी मीटर्स आपके लिए, आपने पढ़ा होगा one seven one nine divide by R, और ट्वेंटी मीटर्स के लिए होता है one one four six divide by R. तो ये भी मैं इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ, मेरा मेन था ये वाला पार्ट जो कि गेट और ई एस ई में काफ़ी पूछा जाता है। शुरुआत में मैंने कंपाउंड कर्व के बारे में बात करी थी और रिवर्स कर्व के बारे में बात करी थी, इनके बारे में तो जल्दी बात कर लेते हैं, यहाँ तो कुछ है बड़ा है नहीं इसमें। देखो कंपाउंड कर्व नाम को पहले देखते हैं, इसका मतलब क्या है कि दो चीज़ों को कोई मिला के बना हुआ है, दो भी कोई मॉलिक्यूल्स को मिला के हम लोग कंपाउंड बना देते हैं। तो यहाँ पे क्या है, कंपाउंड दो कर्व को मिला रहे हैं, एक कर्व का रेडियस आर वन है और दूसरे कर्व का रेडियस आर टू है, ठीक है। तो यहाँ पर एक कर्व ये और दूसरा आपका कर्व है ये आर टू, इसको हम लोग बोलते हैं कंपाउंड कर्व। और एक हमारा रिवर्स कर्व जिसको हम लोग एस कर्व भी बोलते हैं या फिर सर्पेंटाइन कर्व भी बोलते हैं। सर्पेंटाइन मतलब सांप जैसा, ठीक है, सांप जैसा दिखता है। तो सांप कैसे चलता है, इस तरह से चलता है ना, बस यही आपका कर्व है, जहाँ पे इसका रेडियस आर वन और इसका रेडियस आर टू। अब लास्ट हमारा आता है that is broken back curve. Broken back का मतलब पीठ टूट गई है, <laughs> नाम भी वैसे ही रखे गए हैं, उसकी बैक ही टूट गई है। तो बैक किसी की हमेशा सबकी स्ट्रेट होती है, ठीक है। अब क्या टूट गई अगर उसकी बैक तो क्या होगा, इस तरह से कुछ हो जाएगा, यही आपका कर्व है। तो इसमें ये जो कर्व है इसका रेडियस आर वन है और ये एंड में जो इसकी टूटी है इस तरफ वाले की वो है R two. This is your broken back curve. इसमें इतना ही समझना था। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अगर इस पूरे कॉन्सेप्ट में आपको कहीं भी डाउट होता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए, I will try to clarify it. Okay, फिलहाल के लिए इतना ही, थैंक यू।